बॉलिवूड इंडस्ट्री के अक्ट्रस बरिनीता चोप्रा ने जब से आम आदमी पार्टी के नेता और सांसर रागव चड़ा से सकाई की है तब से वो सोशल मीडिया पर काफी चर्चा में बनी हुई है परिनीता चोप्रा और रागव चड़ा को लेकर रोज कोई न कोई खबर सामने आती रहती है कभी दोनों साथ में एपोट पर नजर आते हैं तो कभी दोनों की फ्यारी तस्वीरे सोशल मीडिया पर वाइरल हो जाती है लेकिन इसी पीच परिणीता चोपड़ा और रागव चड़ा की शादी से जुड़े फंक्शन को लेकर बड़ा अप्टेट सामने आया है रिपोर्ट में रिसेप्शन के वेन्यू के बारे में बताया गया है परिनिता चोपड़ा और रागव चड़ा की सगाई के बाद से फैंस को अब इन दोनों की शादी का इंदजार है परिनिता चोपड़ा और रागव चड़ा की शादी को लेकर अभी तक कई खबरे सामने आ चुकी है कई खबरों में शादी की डेट तक के बारे में बताया गया है लेकिन इन सब के बीच परिनीता चोपड़ा और रागव चड़ा के रिसेप्शन पार्टी के विन्यू को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है मीडिया रिपोर्स के मताबिक परिनीता चोपड़ा और रागव चड़ा की रिसेप्शन पार्टी के लिए गुरू ग्राम के दिलीला एमिन्स होटेल को चुना गया है खबरों के अनुसार परिनीता चोपड़ा और राघव चड़ा के घर वाले यहाँ फूट टेस्टिंग सेशन के लिए पहुचे थे इसके बाद से इस जगा को फाइनल माना जा रहा है पहले खबरों में दावा किया जा रहा था कि परिनीता चोपड़ा और राघव चड़ा मुंबई चंदिगर और गुरुगराम दीन जगा रेसेप्शन पार्टी करने वाले हैं परिनीता चोपड़ा और राघव चड़ा की शादी को लेकर अभी तक कई खबरे सामने आ चुकी है हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के मताबिक परिनीता चोपड़ा और राघव चड़ा की शादी इसी साल अक्टूबर में हो सकती है लेकिन जानकारी के लिए बता दे इसको लेकर अभी तक कोई अधिकारिक खबर सामने नहीं आई है